Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो जो भी student Atal Bihari Vajpayee medical university के द्वारा जो बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम दिए थे, देखिए मॉपअप राउंड आपकी पूरी फिनिश हो गई थी। और मॉपअप राउंड के बाद देखिए स्टे राउंड, जो स्टे राउंड एक ओपन राउंड होती है, इसमें सभी स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर पाएंगे। कौन कौन से स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेंगे, चलिए आपको चीज़ें एक अपडेट हुआ है आपको दिखाते हैं। तो आप भी गूगल पे ABVMU सर्च करिए और नीचे इसके फर्स्ट लिंक पे क्लिक करिए। जैसे ही फर्स्ट लिंक पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ देखेंगे अभी एक लिंक एक्टिव की गई है। ये देखिए, ये लिंक आप इसी पे क्लिक करिए और एक पीडीएफ डाउनलोड होगा। जैसे ही इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे, देखिए तो ये देख लीजिए, ये एक पीडीएफ अपलोड किया गया है। ये 12 तारीख को ही अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा ये रिलीज किया गया था, लेकिन ये आज अपलोड किया गया है 14 तारीख को। अब देखिए इसमें डायरेक्ट, इसमें देखिए S G P G I, K G M U, U P E M S, Saifai Etawah में जो है आपका डॉक्टर राम मनोहर लोहिया लखनऊ, फिर मेरठ, ये सभी के द्वारा एक पूरा निकाला गया है पीडीएफ। पीडीएफ जो इसका सब्जेक्ट क्या है, देखिए सब्जेक्ट मेन यही है। इस पूरे स्लाइड का मेन चीज़ आप सब्जेक्ट पढ़ लेंगे तो आपको समझ में चीज़ें आ जाएंगी। ये देखिए regarding updating the information, regarding updating, updating the information update किया गया है। Information of student who have resign after taking admission in the college, जो स्टूडेंट एडमिशन ले चुके थे और रिजाइन कर दिए थे। तो काफ़ी स्टूडेंट ऐसे किए थे ना कि रिजाइन कर दिए थे लेकिन उनका रिजाइन हुआ नहीं था, वो अभी उनकी सीटें अपडेट नहीं की गई थी। तो उनको अगर अपडेट कराना है, अगर मान लीजिए कोई स्टूडेंट रिजाइन किए थे और रिजाइन करने के बाद आप उस कॉलेज में जाके वहाँ पर वेरीफाई कराइए ना, साइन कराना पड़ेगा। ये देखिए डियर सर और मैडम यहाँ पे दे रहा है, तो ये तो एक क्लियर है कि स्टे राउंड आपकी होने वाली है। स्टे राउंड मतलब आप ये समझ लीजिए ना कि अगर अभी प्राइवेट, प्राइवेट कॉलेज की बात करें कि कितनी सीटें खाली होंगी, या फिर गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो 1000 समथिंग से सीटें से लेके 1500 सीट के बीच में लगभग अभी बाकी हैं जो सीटें अभी होनी चाहिए। देखिए सीट मैट्रिक्स आएगी तब एकदम 100% क्लियर हो जाएगा। गवर्नमेंट की बात करें तो 20 से 25 या 30 से 35 सीटें आपको मिल सकती हैं गवर्नमेंट में भी, या फिर 20 या 10-15 सीटें मिल सकती हैं। सीट मैट्रिक्स आने पे ही 100% क्लियर होगा। तो सीट मैट्रिक्स भी 18-19 तक आपका सीट मैट्रिक्स आ जाएगा, तो आप वेट करें और देखिए ये पूरा इन्फॉर्मेशन आप पहले समझ लें, नहीं तो फिर काफ़ी स्टूडेंट ये इन्फॉर्मेशन समझने में प्रॉब्लम करेंगे। देखिए एज you are aware, ये अवेयर कर, कर दिया जा रहा है। Mop up round of counselling, mop up round of counselling has completed, जो मॉपअप राउंड काउंसलिंग कंप्लीट की गई थी अटल बिहारी वाजपेयी यूपी लखनऊ के द्वारा। अब ये प्लान कर रही है स्टे राउंड ऑफ काउंसलिंग कराने के लिए, जिसमें जो भी स्टूडेंट कट ऑफ नहीं पार किए हैं, not qualify student हैं, तो नंबर कट ऑफ जरूर डाउन किया जाएगा। हो सकता है 10% डाउन किया जाए। जैसे जनरल कैटेगरी का कितना था, जनरल कैटेगरी को 50% था तो उनको 40% कर दिया जाए। ओबीसी का कितना था, 40% था, हो सकता है 30 कर दिया जाए या 35 कर दिया जाए। S C S T category का कितना था, 30 था, तो हो सकता है और डाउन कर दिया जाए। तो इस प्रकार से 10% आपके डाउन किए जा का किया जा सकते हैं परसेंटाइल जो मार्क था आपका। तो इस हिसाब से आपको काफ़ी स्टूडेंट इसमें तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अभी देखिए गाइडलाइन आएगी, पूरी गाइडलाइन आपकी ये समझिए कि स्ट्रे राउंड की पूरी गाइडलाइन एक आएगी, तो वेट करते रहें और समझिए सब चीज़ें। देखिए स्ट्रे राउंड ऑफ काउंसलिंग कराई जाएगी। देयरफॉर दी कैंडिडेट, वो कैंडिडेट, वो student who have taken admission and have resign, admission ले चुके थे और रिजाइन भी कर दिए थे, their seat leaving the course, और कोर्स को छोड़ दिए थे, the same as to be forwarded to the university, और यूनिवर्सिटी के द्वारा फॉरवर्ड किए थे। The resignation of the student has to be verified, जो स्टूडेंट रिजाइन किए थे वो वेरीफाई कराएंगे कहाँ पे, प्रिंसिपल के द्वारा वेरीफाई होगा विथ कॉलेज सील, मतलब कॉलेज के द्वारा एक मुहर लगेगा, एंड सेंड टू ABMU और Atal Bihari Vajpayee medical university email ID इतने पे उनका अपलोड किया जाना चाहिए। किस डेट तक, 17 अगस्त के पहले, 17 अगस्त को 5 बजे के पहले अपलोड किया जाना चाहिए। If this information is not receive, अगर ये इन्फॉर्मेशन आपकी रिसीव नहीं होती है जो आप रिजाइन किए हैं, तो क्या होगा, इतने तारीख तक अगर आपको रिजाइन किए हैं, इन्फॉर्मेशन इस पे अटल बिहारी वाजपेयी पे नहीं अपलोड किया गया, तो vacant seat of the college will not be included, तो स्ट्रे राउंड में ये इंक्लूड नहीं की जाएगी सीट जो वैकेंट रहेगी। फिर ऐसे स्टूडेंट जिसका मान लीजिए आप एक काइंडली आल्सो नोट, एक कृपया एक नोट भी दिया गया है, ध्यान से इसको देखें तो ध्यान ध्यानपूर्वक इसको भी पढ़ लें। ये कह रहा है कि अगर आपकी ये जो आप स्ट्रे राउंड में अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और रिजाइन भी किए हैं तो रिजाइन करने के लिए आपको ये चीज़ें करनी पड़ेगी, इनकी वेबसाइट पे अपलोड होना चाहिए। तो आप कॉलेज में जाके कंफर्म कर सकते हैं अगर ऐसा कोई स्टूडेंट है कि रिजाइन किए हैं, उनका रिजाइन नहीं हुआ है। तो ये देखिए, kindly also note that these student, वो student will not bit not be eligible for stay round. तो ऐसे स्टूडेंट जो रिजाइन कर दिए थे और उनको अपडेट नहीं किया जाता है, अपडेट नहीं होता है, नहीं कर पाते हैं खुद जाके, तो उनको ये उनकी जो पाँच हज़ार रुपये और चालीस हज़ार पेमेंट है वो जब्त कर ली जाएगी, फॉरफिटेड कर ली जाएगी। तो ये देखिए, ये हिंदी में भी आपको समझ लेना चाहिए। ये देखिए, यही चीज़ें हैं जो चीज़ दिया गया है। प्रिय महोदय और महोदया, जैसा कि आप जानते हैं कि काउंसलिंग सीनेट का मापअप राउंड पूरा हो चुका है, तो पूरा हो चुका है। फिर उसके बाद ये देखिए, ABMU Lucknow stray round of counselling की योजना बना रहा है। तो ये तो कंफर्म हो गया ना कि स्ट्रे राउंड होगा। तो चलिए, आप लोग के लिए खुशखबरी ही है। काफ़ी स्टूडेंट वेट भी कर रहे थे जिसका कट ऑफ कम था और इसी साल उनको बीएससी नर्सिंग भी करना था। अतः जो अभ्यर्थी प्रवेश ले लिया है और अपनी सीट से इस्तीफा दे दिया है, पाठ्यक्रम छोड़ दिया है, उसे अग्रेषित करना होगा, उसको अग्रेषित करना होगा। भाई जो रिजाइन किए हैं ना, उनको अग्रेषित खुद करना पड़ेगा। जाके कॉलेज में, विश्वविद्यालय में छात्र के इस्तीफे को प्राचार्य द्वारा, मतलब प्रिंसिपल द्वारा, कॉलेज की मुहर के साथ सत्यापित किया जाना चाहिए। और 17 अगस्त 2023 को शाम 5 बजे से पहले ABMU dot U P को ईमेल आईडी इतने पे देख लीजिए, ईमेल आईडी यही है, इस पे पर भेजा भेजा गया। यदि यह सूचना ABVMU UP को 17 अगस्त 2023 को शाम 5 बजे से पहले प्राप्त नहीं होती है तो उस कॉलेज की खाली सीटों को काउंसलिंग के स्टे राउंड में शामिल नहीं किया जाएगा। तो इस कॉलेज, जो उस कॉलेज में आप रिजाइन किए होंगे तो एक बार ज़रूर वहाँ जाके पता कर लें, कन्फर्म ज़रूर करें भाई, तो आपका फ़ायदा ही हो जाएगा अगर आप रिजाइन करना चाहते हैं। कृपया ये, और काफ़ी स्टूडेंट ये भी थे, ऐसे भी थे काफ़ी स्टूडेंट जो रिजाइन कर दिए थे, फिर बाद में पूछ रहे थे नहीं रिजाइन किए होते तभी सही रहता, वहीं पढ़ लेते तभी सही रह, सही रहता। तो जाके उस कॉलेज में संपर्क कर लीजिए अगर आप रिजाइन किए होंगे तो। कृपया यह भी ध्यान दें कि ये छात्र काउंसलिंग के स्टे राउंड के लिए पात्र नहीं होंगे और उनकी काउंसलिंग सुरक्षा शुल्क पाँच हज़ार और प्रवेश शुल्क चालीस हज़ार रुपये वापस नहीं की जाएगी, जब्त कर ली जाएगी। वापस तो की जाएगी, एक लिंक एक्टिव होगी ना तब आपका पैसा वापस हो जाएगा, लेकिन ऐसे स्टूडेंट जो रिजाइन किए हैं, रिजाइन नहीं हुआ तो उनका ये सब जब्त कर लिया जाएगा। किसी भी प्रश्न के लिए आप कृपया मोबाइल नंबर इतने पे आप संपर्क कर सकते हैं, जो कि अटल बिहारी वाजपेयी की ये सभी चीज़ें होंगी। फ़ोन नंबर तो आप चीज़ें समझ गए होंगे, सब चीज़ें ये स्टे राउंड से रिलेटेड है। ये इस पीडीएफ से ये हमको पता चलता है कि जो स्टूडेंट रिजाइन किए हैं उनको जाके कॉलेज में कंफर्म करना चाहिए, और इस पीडीएफ से ये कंफर्म होता है कि आपकी STRAY ROUND COUNSELLING 100% होगी ज़रूर। तो अब देखिए अब कट ऑफ कितना डाउन किया जाएगा, not qualify इसमें इन्वॉल्व होंगे कि नहीं होंगे, तो आप वेट करें, पूरा इन्फॉर्मेशन आपकी गाइडलाइन आ जाएगी स्टे राउंड की, तो पूरा क्लियर हो जाएगा। वैसे आपकी ज़रूर जो परसेंटाइल मार्क था वो डाउन ज़रूर किया जाएगा, तो बस वेट करें। और अगर आप 2024 के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो चैनल पे जितनी वीडियो हैं बता दिया गया है, सब कुछ अच्छे से आप प्रिपरेशन करना शुरू कर दें, ध्यानपूर्वक शुरू करें और अच्छे से पढ़ाई करें। और ऐसा नहीं है फ्री में सभी दो हज़ार दो हज़ार चौबीस बैच के लिए मेरे चैनल पे आप physics, chemistry, biology, nursing aptitude, GK और इंग्लिश पूरा टोटल अब की बार फ्री में कराई जाएगी, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट फ्री में कराई जाएगी, तो आप चिंता ना करें, हो जाएगा। और कहीं पे ऑनलाइन क्लासेस लेने की आवश्यकता नहीं है, आप एक होम ट्यूशन ज्वाइन कर लीजिए। आप अपने, अगर आप लखनऊ, कानपुर, फिर उसके बाद अलग मतलब अच्छे सिटी में नहीं जा रहे हैं, नहीं जा पा रहे हैं कोचिंग के लिए, तो आप एक अपने, अपने कहीं नज़दीकी में होम ट्यूशन ज्वाइन कर लीजिए। कहीं पे ट्यूशन चलता हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, वहाँ ज्वाइन करेंगे तो थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा इंग्लिश कैसे समझ में आती है क्वेश्चन। फिर उसके बाद मैं तो फ्री में करा दूंगा, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो कहीं पे आप ऑनलाइन कोचिंग ना ज्वाइन करें, अगर ज्वाइन करना हो तो बड़ी कोचिंग ज्वाइन करें। बीएससी नर्सिंग के लिए कोई कोचिंग ना ज्वाइन करें। मेरे कहने का मतलब यह है कि बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के लिए कोई कोचिंग ना ज्वाइन करें, हंड्रेड परसेंट फ्री में करा दिया जाएगा। तो ये स्टूडेंट काफ़ी बार बार कह रहे हैं कि आप सर फ्री में कराएंगे कि पैसा लेंगे, पैसा मत लीजिए, तो पैसा नहीं लिया जाएगा। बस इतना था इस पीडीएफ में, सब चीज़ें आपको पता चल गया। स्टे राउंड का वेट करें, स्टे राउंड ज़रूर आपका होगा। इसी साल बीएससी नर्सिंग करना है या फिर देखिए आप स्टे राउंड में पार्टिसिपेट तो करेंगे, एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ, लेकिन आप सोच समझ के जिसको बोलते हैं, आप पूरा थिंकिंग कर लीजिए कि मुझे प्राइवेट कॉलेज से बीएससी नर्सिंग करने हैं कि नहीं है। पहले प्राइवेट कॉलेज में काफ़ी स्टूडेंट जो अच्छे प्राइवेट कॉलेज नहीं मिले हैं तो वो अभी पछता रहे हैं भाई एडमिशन लेके। तो आप भी एकदम कंफर्म कर लीजिएगा वहाँ का इन्वायरमेंट क्या है, वहाँ पढ़ाई कैसे होती है, क्लिनिकल ड्यूटी प्रोवाइड करते हैं कि नहीं, तभी आप स्टे राउंड में पार्टिसिपेट करें और प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लें। तो ये कॉलेज सीट मैट्रिक्स आने के बाद ही पूरा अपना एक कहते नहीं ये मूड बनाएंगे बीएससी नर्सिंग इसी साल करेंगे। तो मूड तभी बनाइए जब सीट मैट्रिक्स आ जाए, तो पता चल जाएगा कि कितने किस कॉलेज में सीट खाली है, उसी हिसाब से आप काउंसलिंग कराएं। तो अभी थोड़ा सा वेट करें, अभी ही ना अपने दिमाग को थोड़ा डाइवर्ट कर लें कि नहीं मुझे हंड्रेड परसेंट इसी साल करने हैं। तो अभी थोड़ा वेट करें, सीट मैट्रिक्स के पता चल जाएगा ना किस कॉलेज में कितने सीटें खाली हैं, तब उसी के अनुसार आप चेंज करें। अन्यथा आप 2024 की तैयारी करें और गवर्नमेंट कॉलेज से 2024 में बीएससी नर्सिंग करें। बस इतना ही था इस वीडियो में बनाने का मतलब, मतलब मेन यही था। तो आपको चीज़ें समझ में आनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और बेस्ट चीज़ें आपको प्रोवाइड करेंगे। तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें वीडियो।